तो जय हिंद छात्रों, आपके डिमांड पर क्लास यहाँ पे 9th का विषय आपका हिंदी का देखिए मेरे पास Cg Board अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 का 101% आपका रियल क्वेश्चन पेपर आ चुका है।
आज अभी अभी हाँ। ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, नहीं, नहीं,
बिल्कुल छात्रों, यहाँ पे आपके 16 दिसंबर के पहले ही पेपर में आपको ये पेपर देखने को मिलेगा। तो यदि आप चाहते हैं कि हम यहाँ पे 75 में 75 नंबर लेके आए तो पूरा पेपर मेरे पास यहाँ पे आ चुका है, देख सकते हैं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
पूरा पेपर है और साथ में इनके आपको आंसर भी प्रोवाइड करेंगे। बिल्कुल आपको लास्ट तक बने रहना है एक एक क्वेश्चन। और साथ में देखिए यूट्यूब पर अभी आपको सिर्फ आपको पेपर देखने को मिला होगा, लेकिन मैं आपको यहाँ पे विद आपका सोल्यूशन आपका पेपर लेके आ चुका हूँ। यकीन मानो छात्रों, यदि आपने ये पेपर देख लिया तो आप 75 में से 75 नंबर लेके आएंगे और पेपर में टॉपर बन के निकलेंगे। चलिए फटाफट पूरा पेपर करते हैं, साथ में इनका सोल्यूशन देखते हैं। देखिए तो आपको डाउट नहीं करना है, पूरे क्वेश्चन रट कर जाना है। देखिए निर्देश आपका लिखा है, सभी प्रश्नों करना आपका अनिवार्य है। और इसके बाद कुछ आपके यहाँ पे क्या लिखे हैं, देखिए यहाँ पे बहु, यहाँ पे देखिए खंड आ में आपके बहुविकल्पी क्वेश्चन रहेंगे और खंड बा में आपके रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन, और इसके बाद स में आपके उचित जोड़ियां यानी आपको सही जोड़ियां बनेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे इनको प्रत्येक आपको एक अंक मिलेंगे। और इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका दिया गया है कि 2 से 6 तक आपके अति लघुत्तरीय क्वेश्चन हैं, जिनके आपको यहाँ पे 2 अंक मिलेंगे। साथ में इनकी अधिकतम शब्द सीमा 30 अंक है। 7 से 10 तक आपके अति लघुत्तरीय क्वेश्चन है, 3 अंक आपको मिलेंगे। शब्द सीमा 50 आपका शब्द है। और इसके बाद देखिए 11 से लेकर 15 तक के क्वेश्चन आपके लघुत्तरीय होंगे, अधिकतम सीमा 75 आपका शब्द होगा। साथ में 16 देखिए 16 और 17 आपका यहाँ पे पत्र लेखन होगा, प्रत्येक के आपको 5 नंबर मिलेंगे। और प्रश्न 18 से लेकर देखिए आपको यहाँ पे 8 अंक आवंटित होंगे और 250 से आपको 300 शब्दों में आपको लिखना है। चलिए फटाफट यहाँ पे इनका आंसर देखते हैं। देखिए सबसे पहले आपका आता है सही विकल्प चुनकर आपको करना है। लिखा है क्वेश्चन में सोमा बुआ अपना दुख दर्द किसे बताती है, क्या गीता को होगा आंसर, क्या आपका विशाखा को होगा, या फिर सरिता को, या फिर आपका राधा को। अगर मैं इसका आंसर की बात करूं तो राइट आंसर आपको यहाँ पे द नंबर होगा आपका राधा को। यहाँ पे जो है सोमा बुआ जो है यहाँ पे अपने किसको बताती है, राधा को अपना दुख दर्द बताती है। तो आपको इसके ऐसा ही आपको आंसर करना है। वीडियो अच्छा लगे दिल से वीडियो लाइक करिएगा, जिससे आपको आने वाले हर एक पेपर का आपको सोल्यूशन मिल सके, जिससे आप पूरे 50 में से 50 नंबर लेके आए। ठीक है, चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका लिखा है यहाँ पे पहुना का शब्दार्थ क्या होगा। तो आपको देखिए पहुना यानी क्या होता है, क्या आपका मेहमान होता है, क्या आपका परिवार होता है, क्या आपका मित्र होता है, या फिर आपका पिताजी होता है। अगर मैं आंसर की बात करूं तो देखिए आपका यहाँ पे पहुना का आपका यहाँ पे सिंपल तरीके से अर्थ होता है आपका मेहमान होता है। क्या होता है, मेहमान। आपको राइट आंसर करना पड़ेगा, ना तो आपका मित्र होगा, ना तो आपका परिवार होगा, ना तो आपका पिताजी होगा। ठीक है, चलिए इसके बाद आता है आपका तीसरा क्वेश्चन। और तीसरा क्वेश्चन की बात करूं, राउत नाचा यहाँ पे आपका जो है मुख्यतः क्या शामिल होता है, यहाँ पे मुख्यतः यहाँ पे शामिल होता है दोहा, तो आपका रोला या फिर चौपाई में होता है या फिर सोरठा में होता है। तो अगर मैं इसका आंसर की बात करूं तो आपको यहाँ पे देखिए आपका सिंपल तरीके से तीसरे का आंसर आपको दोहा कर देना है। और इसके बाद चौथा क्वेश्चन, तोते चंद क्या लिखा है, तोतो चंद पुस्तक किस भाषा में लिखी गई है? क्या आपका रूसी भाषा में है, जापानी भाषा में है, हिंदी भाषा में या फिर संस्कृत। देखिए बहुत सिंपल है, तोतो आपका नाम ही चैन वेन ऐसा जब आपका नाम होता है तो आपका यहाँ पे जापानी शब्द होता है, तो आपको राइट आंसर यहाँ पे आपको जापानी आपको शब्द करना पड़ेगा। और इसके बाद देखिए पांचवा क्वेश्चन लिखा है, ग्राम जीवन पथ के कवि कौन होंगे? मैथिली शरण गुप्त होगा या फिर आपका यहाँ पे सुमित्रा नंदन पंत होगा या फिर आपका होगा जयशंकर प्रसाद होगा या फिर आपका डॉक्टर मुकुटधर होगा। तो यदि आपने वीडियो नहीं देखा है अदर सब्जेक्ट के, फटाफट देख लीजिए और यहाँ पे टॉपर बन जाइए। देखिए आंसर की बात करूं तो आपको इसमें आंसर यहाँ पे आपको वन नंबर करना पड़ेगा। ग्राम जीवन पथ आपका यहाँ पे ये आपका सुमित्रा नंदन पंत की आपका रचना है, इनके प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहते हैं। जल्दी फटाफट वीडियो को लाइक करिए। इसके बाद आता है क्वेश्चन आपका एक का खंडवा, और खंडवा में आपको यहाँ पे रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन करना है। लिखा है डॉक्टर सी वी रमन का जन्म कब हुआ था, कहाँ हुआ? तो देखिए जन्म आपका कहाँ पे हुआ, अठासी में हुआ था, ये तो आपको जानते हैं, लेकिन हुआ कहाँ तो आपको आंसर करना है तिरुचिरापल्ली। ठीक है, कर दीजिए तिरुचिरापल्ली, इसका आपका राइट आंसर होगा। आप यहाँ पे आंसर तिरुचिरापल्ली करिए। और इसके बाद देखिए सेकेंड क्वेश्चन, डैश डैश मा जाड़ जनाबे अंगरा कस बैसाख में तपे। तो आपको यहाँ पे देखिए सिंपल सा है, आपके बुक का है, आप इसे आंसर कमेंट करिए क्या आपका आंसर होगा। बाकी आपको लास्ट में आंसर इसका बताया जाएगा सेकंड और थर्ड का। देखिए बाबू रामस्वरूप डैश डैश पर धम से बैठ जाते हैं, तो बाबू रामस्वरूप यहाँ पे कहाँ पर यहाँ पे धम से बैठ जाते हैं, आपको इसका आंसर करना पड़ेगा। ठीक है, तो अगर इसकी आंसर की बात करूं तो आपको इसमें आंसर आपको तख्त कर देना है। ठीक है, क्योंकि बाबू रामस्वरूप यदि आपने रीढ़ की हड्डी नामक पाठ पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि बाबू रामस्वरूप यहाँ पे क्या करते हैं, तख्त पर आकर बैठ जाते हैं। ठीक है, आपको आंसर तख्त करना है। इसके बाद देखिए चौथा क्वेश्चन, होली के अवसर पर यहाँ पे गाए जाने वाला गीत को क्या कहते हैं? क्या आपका हरेली कहते हैं, क्या आपका यहाँ पे क्या कहते हैं? तो आप बताइए। देखिए जो आपका यहाँ पे होली पे गीत गाया जाता है उसे कहते हैं आपका यहाँ पे फाग कहते हैं। क्या कहते हैं? फाग गाया जाता है, आपको आंसर करना है। इसके बाद देखिए पांचवा क्वेश्चन, गुल्ली से डैश डैश फूट जाने का भय होता है, तो आपको देखिए यहाँ पे आपको आंसर करना है, आपको आंख फूट जाने का आपका भय होता है। ठीक है, चलिए आप यहाँ पे आंख करिए। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यहाँ पे आपका आएगा खंड सात है, इसमें आपको यहाँ पे सही जोड़ी बनाने के लिए बोला गया है। अगर सही जोड़ी की बात करें तो पृथ्वी के दुख की बात कर रहा है, तो पृथ्वी का भाई साहब आपका दुख की बात, देखिए पहला ऑप्शन जो आपका दिया गया है यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा कि पृथ्वी जी आपका यहाँ पे इसका दुख की बात कर रहा है, तो पृथ्वी का दुख आपका किसने आपका लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ पे आंसर देखिए यहाँ पे आपको सिंपल सा देखिए आपको यहाँ पे आंसर आपको गुमसुम रहना, आपको यहाँ पे ये करना पड़ेगा। और राजिम क्या है, तो राजिम आपको ये देखिए आपको आंसर यहाँ पे छत्तीसगढ़ का आपका एक ऐतिहासिक स्थल है। और अगर मयाली नोंग की बात करें तो एशिया का सबसे साफ सुथरा आपका गांव कहलाएगा, ठीक है। चलिए आप इसमें करिए और इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको ये कर दिए। और इसके बाद, इसके बाद देखिए लोक कथा की बात कर रहा है तो लोक कथा आपका यहाँ पे सिंपल देखिए गुल्ली डंडा आपका मुंशी प्रेमचंद का आपका एक रचना है और लोक कथा है पीढ़ी दर पीढ़ी आपका हस्तांतरित होने वाला आपका यहाँ पे क्या होता है, आपका एक कला, ठीक है। आपको इस प्रकार से आंसर कर देना है, समझ गए। देखिए पहले का आंसर सिंपल तरीके से देखिए आप समझ सकते हैं यहाँ पे आंसर। पहले का आंसर पृथ्वी का दुख आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, गुमसुम रहना, और राजिम हो जाएगा छत्तीसगढ़ का ऐतिहासिक स्थल, और मयाली नोंग एशिया का सबसे साफ सुथरा गांव कहलाएगा, और लोक कथा आपका पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित और गुल्ली डंडा मुंशी प्रेमचंद की एक रचना कहलाएगी। इसके बाद देखिए यहाँ पे आता है लोकगीत का आपका क्या अर्थ है, आपको इसका आंसर बताना पड़ेगा। हर एक क्वेश्चन का आपको यहाँ पे आंसर बताया जाएगा। आप यहाँ पे अच्छे से देखते रहिए, वीडियो को दिल से लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे आने वाले हर एक वीडियो का आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो देखिए आपको आंसर यहाँ पे लिख देना है, लोकगीत आपका लोक के गीत हैं जिन्हें कोई एक व्यक्ति नहीं बल्कि पूरा लोक समाज ही अपनाता है। समानता लोक में प्रचलित लोक द्वारा रचित और लोक के द्वारा लिखे गए गीतों को यहाँ पे लोकगीत कहा जाता है। आपको आंसर कर देना है और साथ में अपने व्यक्तित्व को समर्पित कर देता है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पहले क्वेश्चन देखते हैं, इसके बाद आंसर आपका देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन आपका दिया गया है, द्वंद्व समास किसे कहते हैं और आपको इसका उदाहरण आपको देना है। अगर मैं इसके आंसर की बात करूं, चलिए आपको द्वंद्व समास और इसका उदाहरण दिखाते हैं। तो ये रहा इसका आंसर। देखिए यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे आपका सिंपल तरीके से देखिए द्वंद्व समास क्या होता है, समास का वह रूप जिसमें प्रथम और द्वितीय दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। द्वंद्व समास में क्या होते हैं, आपका प्रथम और द्वितीय दोनों आपके यहाँ पे क्या होते हैं, प्रधान होते हैं, उसे द्वंद्व समास कहते हैं। जैसे आजकल, आजकल में देखिए आज और कल दोनों यहाँ पे आपका देखिए क्या है, प्रधान है। जितना महत्व आपका आज का है उतना ही आपका कल का है। अच्छा और बुरा यानी अच्छा और बुरा हो जाएगा। और इसके साथ देखिए यहाँ पे आगे आगा आगे पीछे हो जाएगा, नीचे ऊपर हो जाएगा, दूध रोटी हो जाएगा, माता पिता हो जाएगा, भाई बहन हो जाएगा, सीता राम हो जाएगा, राम लक्ष्मण हो जाएगा। ऐसा करके हर एक पद यानी आपका दोनों पद प्रधान हो वहां पे आपका द्वंद्व समास होता है। इसके बाद देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपका चौथा लिखा गया है, निम्न शब्द को आत्मक शब्द क्या जोड़ना है आपको, प्रत्यय। प्रत्यय क्या होते हैं, जो आपके शब्द के अंत में जुड़कर, ठीक है, शब्द या शब्दांश के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं, उसे कहते हैं क्या, आपका प्रत्यय कहते हैं। अगर बात करूं मैं कला में, तो कला में आप जोड़ेंगे तो आपका बनेगा यहाँ पे क्या बनेगा, कलात्मक बन जाएगा, ठीक है, आप समझ रहे हैं ना। तो देखिए आत्मक प्रत्यय जोड़ेंगे तो आपका लास्ट में कलात्मक बनेगा, व्याख्या का बन जाएगा, व्याख्यात्मक बन जाएगा, व्याख्यात्मक है ना, व्याख्यात्मक हो जाएगा। और इसके साथ देखिए यहाँ पे आपका तुलना का हो जाएगा तुलनात्मक हो जाएगा। आप ऐसा ही आंसर करिएगा, बिल्कुल आप टेंशन मत लीजिएगा। और रचना का हो जाएगा रचनात्मक, ठीक है। आप अच्छे से आंसर करिए। और इसके बाद देखिए ओसरी पारी लिखा हुआ है, अचरज लिखा है, ठग्गा दिल्ली लिखा है। देखिए ओसरी पारी यानी आपका क्या होता है, यहाँ पे आपका बारी हो जाएगा, ठीक है, बारी आपकी बारी, ठीक है। और इसके बाद अचरज का होता है आपका यहाँ पे आश्चर्य हो जाएगा, ठीक, आश्चर्य यहाँ पे होगा। और इसके बाद देखिए ठड्डा दिल लगी और घटाटोप, आपको इसका आंसर खुद से आपको देखना है। पहले आपके आंसर की बात करें, चलिए आपको आंसर यहाँ पे पाँच का दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका आश्चर्य वाला आपको यहाँ पे दिया गया है, तो आश्चर्यपूर्ण निगाहों से देखना आपको इसका आंसर कर देना है। और साथ में कुछ आपके मुहावरे, अगला क्वेश्चन देखिए, आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपका दिया गया है। देखिए आपको निम्न मुहावरे का अर्थ, उनका प्रयोग अपने वाक्यों में करना है, खीसे निपोरना और आंखें गड़ाकर देखना, ठीक है। यहाँ पे और लइका मन में आगास लबोहे रहित है, आपको इसका मतलब बताना है। बच्चों के काम पर जाने के कोई आपको तीन कारण और रमन प्रभाव क्या है आपको स्पष्ट करना है। अगर मैं आंसर की बात करूं तो आपको यहाँ पे आंसर देखिए, आपको यहाँ पे खीसे निपोरना का आपको आंसर यहाँ पे आंसर आपको ये करना पड़ेगा। मुहावरा देखिए और इसका आंसर खीसे निपोरना आपको ये करना पड़ेगा। अर्थ देखिए, अर्थ आपका इसका हो जाएगा गिड़गिड़ाकर मांगना, लज्जा का भाव प्रकट करते हुए दांत दिखाना, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से इस मुहावरे का आपको आंसर यहाँ पे पूरा लिख देना है, बिल्कुल आपके पूरे नंबर मिलेंगे। दिल से वीडियो लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आगे आने वाले हर एक पेपर का आपको आंसर मिलेगा। देखिए पाक में प्रयोग करना है, कायर व्यक्ति टेढ़ी मेढ़ी नजर देखते ही खीसे निपोर देते हैं, आपको ये आंसर करना है। और इसके बाद देखिए आपको उसमें नेक्स्ट क्वेश्चन आपको जो दिया गया है, देखिए क्वेश्चन दिखाते हैं, आंखें गड़ाकर देखना। तो आप अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे आंसर आपको इसी प्रकार से आपको करना पड़ेगा। आपको इस क्वेश्चन का आंसर दिखा दे, बच्चों काम पर जाने के तीन कारण, तो आपको इसका आंसर देखिए आपको यहाँ पे ये आंसर करना पड़ेगा। सिंपल देखिए, बच्चों के घर में पैसा की तंगी होने के कारण उन्हें काम पर जाना पड़ता है। बेचारे बच्चे के माता पिता अपंग होने की वजह से काम पर जाना पड़ता होगा। बच्चों के घर में पिता के जुआरी शराबी इत्यादि होने के कारण भी उन्हें काम पर जाना पड़ता होगा और उनको अपनी भूख मिटाने के लिए भी यहाँ पे जाना पड़ता है। तीन कारण आपको मिल गया। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन दिया गया है, रमन प्रभाव क्या है, आपको इसका स्पष्ट करना है। तो आपको सिंपल सा इसका आंसर करना पड़ेगा। रमन प्रकीर्णन या रमन प्रभाव फोटान कणों के लचीले वितरण के बारे में है। इसकी खोज प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक सी वी रमन ने की थी। रमन प्रभाव के अनुसार जब कोई एक वर्णी प्रकाश द्रव्यों और ठोस में से गुजरता है तो आपतित प्रकाश के साथ अल्प अल्प तीव्रता के कुछ अन्य कण प्रकाश को देखने में आता है। आपको यहाँ पे आंसर करना पड़ेगा। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन दिया गया है, दसवां दसवां क्वेश्चन आपको इसमें दिया गया है, मोती व्यर्थ लुटाने वालों को पंक्ति में मोती से क्या आशय है। तो अगर इसकी आंसर की बात करूं तो आपको आंसर यहाँ पे आपको ये कर देना है, मोती व्यर्थ लुटाने वाली पंक्ति में मोती से आशय है आंसू से है। जीवन नहीं मरा करता है कब तक कभी कहना चाहता है, जो व्यक्ति अपने जीवन की असफलताओं को निराश होकर अपने मोती के समान बहुमूल्य आंसुओं को बहाकर उन्हें यूं ही लुटा देते हैं वह ठीक नहीं है। कुछ सपनों के मर जाने से भी आपका जीवन नहीं मरता। तो आपको यहाँ पे आंसर इस प्रकार से आपको कर देना है। हम आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखिए दस तक के आंसर हमने आपको दे दिया है। एक एक क्वेश्चन आप अच्छे से करिएगा, इन क्वेश्चन को आप करेंगे तभी आपका यहाँ पे पूरे पचास में से पचास नंबर आप लेके आएंगे और यहाँ पे हिंदी के पेपर में आप गर्दा मचा देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर और उस वीडियो में पार्ट टू में आपके आगे के आंसर देने की पूरी कोशिश करेंगे। आप लगातार वीडियो देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, आने वाले हर एक वीडियो का आंसर आपको मिल सके।
तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय।